బచ్చన్ సార్ నాకు నా చేయి దూల నా దిల్ కా ధడ్కన్ కోసం Guinness book of world record కొట్టాలి.
లేచిపోదామన్న మొనగాడ రా చూద్దాం.
और काका आजकल लड़कियां पटाना और आसान हो गया, वो हम जैसों के झांसे में जल्दी आ
ఏదో మూగదాను అని చెప్పి నీతో పెళ్లికి ఓకే అన్నా.
वो डायमंड Chor Bazaar में है।
तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोगों को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ 3 करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे।
इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है।
तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोगों को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है।
फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है।
फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था।
और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे।
इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है।
तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोगों को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी।
अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा।
अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे।
इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है।
तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी।
अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है।
तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोगों को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी।
अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है।
तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है।
तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता, वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।
और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है।
साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है।
तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी।
अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोगों को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा।
अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे।
इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है।
तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है।
फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था।
और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे।
इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है।
तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोगों को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों, फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों, आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।
तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी।
अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको बी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की, जिसका नाम है Chor bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा।
अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे। इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor Bazaar के इलाके और इनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं साउथ की एक और ज़बरदस्त एक्शन थ्रिल फिल्म की जिसका नाम है Chor Bazaar. ये एक्शन से भरपूर फिल्म है जिसमें आप लोग को बहुत से ज़बरदस्त एक्शन और फाइट सीन देखने को मिलेंगे।
इस फिल्म में हीरो के रोल में साउथ के सुपरस्टार आकाश पुरी देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में बच्चन साहब का रोल अदा किया है। उनके साथ ही इस फिल्म में हीरोइन के रोल में आप लोग को नहायत खूबसूरत साउथ की एक्ट्रेस Gehna Sippy देखने को मिलेंगी, जिन्होंने फिल्म में सिमरन का रोल अदा किया है। साथ ही साथ आप लोग को नम्रता माला भी एक अहम रोल अदा करती हुई नजर आएंगी। अगर दोस्तों इस फिल्म की दिलचस्प कहानी की बात की जाए तो फिल्म में हीरो का ताल्लुक Chor bazaar के इलाके और उनकी गलियों से होता है और वो वहाँ काम करता है। फिल्म मेकर्स के मुताबिक वहाँ का तमाम काम हीरो यानी बच्चन साहब के इशारे पर चलता है और कोई भी बाहर का गुंडा वहाँ आने की हिम्मत नहीं करता। वहाँ बच्चन का राज होता है। तो दूसरी ही तरफ मुल्क का एक बहुत ख़ास और कीमती डायमंड चोरी हो जाता है, जिस पर कई सियासतदानों की नज़र थी और हर जगह बहुत हलचल मच जाती है। फिल्म में विलन के रोल में आप लोग को सुनील देखने को मिलेंगे, जिन्होंने फिल्म में विलन का रोल अदा किया है। तो फिल्म में वो डायमंड को चुराने की कोशिश करता है। तो दोस्तों फिल्म का एंड देखने के लिए आपको ज़रूर फिल्म को देखना पड़ेगा। अगर दोस्तों एक ज़बरदस्त एक्शन एडवेंचर से भरपूर फिल्म की डायरेक्शन की बात कर ली जाए तो इसको भी जीवन रेड्डी ने डायरेक्ट किया है और इसको डिस्ट्रीब्यूट यूवी क्रिएशंस की तरफ से किया गया है। और इस फिल्म का बजट बहुत ज़्यादा हाई नहीं रखा गया था। इस फिल्म का बजट सिर्फ तीन करोड़ रखा गया था। और इस फिल्म की प्रोडक्शन कंपनी की अगर बात की जाए तो इसे पी प्रोडक्शंस की तरफ से प्रोड्यूस किया गया था। और अगर इसकी प्रोडक्शन की बात की जाए तो इसे वी एस राजू, सुनील, परावीन, शाबार और बहुत से लोग थे जिन्होंने इस फिल्म को मिलकर प्रोड्यूस किया था। तो दोस्तों आप इस फिल्म को देखने के लिए कितने एक्साइटेड हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो हमें सपोर्ट करने के लिए हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।